नमस्कार दोस्तों, आज की इस नहीं वीडियो में आप सभी का स्वागत है, आज की इस वीडियो में हम दस्मलब के घटाव के बारे में सीखेगें, हम सीखेगें दस्मलब की संख्याओं को आपस में कैसे घटाया जाता है, यह पिछली वाली वीडियो का पार्ट 2 है, जिसम दस्मलब 6 माइनिस 16 दस्मलब 4 तो हम इसको ऐसे लिख लेंगे 25 दस्मलब 6 16 दस्मलब 4 यहाँ पर माइनिस कंचान लिखा देंगे हम जैसे की नॉर्मल संख्याओं को गठाया जाता है वैसे गठाएंगे इसको भी दस्मलब 6 मैं से 4 गया तो कितना बचा 2 यहाँ पर 5 यहाँ पर 6 है यहाँ से 2 मैं से 1 ले ले लेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाता है 15 15 मैं से 6 गये 9 अब यहाँ पर 1 ही बचा ए 1 मैं से गया तो 0 ही बचेगा अब यहाँ पर 10 mir Comme के बाद 1 से 2 bekommt anyone चोठके 10 7,1,8 तो हम इसको सबसे पहले ऐसे लिखेंगे 21,0,0,1 मानिस 7,0,1,8 अब मारे पास यहाँ पे कुछ नहीं है तो यहाँ पे हम 0 लगा लगे अब इसको मानिस करेंगे 1 से 0 गया तो 1 यहाँ पे हमारे पास 0 है पर यहाँ पे 8 है यहाँ से 1 यहाँ पे आया तो यहाँ पे 10 बन गया पर यहाँ से एक और हमने यहाँ पे लिलिया तो यहाँ पे 9 रहा गया और यहाँ पे 10 हो गया तो 10 में से 8 गये 2 और 9 में से 1 गया 8 10 में लोग वैसा कर वैसा लगा लेंगे अब यहाँ पे 0 बचा हुआ है तो 1 इजरे से ले लेंगे यहाँ पे क्या हो जाएगा 10 10 मेरे 7 के 3 और यहाँ पे 1 बचा हुआ है एक को इजरे लिख लेंगे यह हमारा अंसर हो जाएगा 293.05 0.75 माइनिस 63.792 तो इसको कैसे लिख लेंगे 293.05 0.75 माइनिस 63.10 792 यहाँ पे हम इसको ऐसे घटाएगे 5 में से 2 गया 3 यहाँ पे 7 है यहाँ पे 9 है यहाँ पे 3 है हम यहाँ से एक अंक उदार ले सकते हैं तो यहाँ पे 10 बन जाएगा और यहाँ पे वापस एक अंका जाएगा यहाँ पे 17 बन जाएगा यहाँ पे 9 रह जाएगा तो 17 से 9 गए 8 यहाँ पे 9 से 7 गए 2 और यहाँ पे हमारे पास 2 बचा हुए है जो की 3 से चोटा है तो हम यहाँ से एक अंक उर ले लेंगे इसमें यह 12 हो जाएगा 12 से 3 गए 9 और यहां पर आट बचा हुआ है हमारे पास 8 से 6 गये हैं दो और दो वैसा कब वैसा ही आ जाएगा हमें आपर देखें कि 10 उमलब के बाद कितने अंक हैं तो यहां पर यहां पर तीन उम्च चोड़ गए 10 नवफ लगा देंगे तो यह हमारा अंसर है तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो मैं आसा करता हूँ कि आपको मेरे द्वारा सिखाए गए सवाल समझ आते हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगती है तो आप प्रिपया अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सबस्क्राइब भी कर लीजिए ऐसी बैतरीन वीडियो को देखने के लिए इससे अगले पार्ट में हम सीखेंगे कि दस्मलब की संक्याओं को कैसे गुना किये जाता है आज के लिए इतना ही धन्यवाद जहिंद